आइए हम प्रभु का वचन सुने। आज का वचन जो कि लिया गया है संत योहन के सुसमाचार अध्याय 21 वाक्य 20 से लेकर 25 तक। और यहाँ पर वचन कहता है, पेत्रुस ने मुड़कर उस शिष्य को पीछे पीछे आते देखा जिसे ईसा प्यार करते थे और जिसने ब्यारी के समय उनकी छाती पर झुककर पूछा था, प्रभु वो कौन है जो आपको पकड़वाएगा? पेत्रुस ने उसे देखकर ईसा से पूछा, प्रभु इसका क्या होगा? ईसा ने उसे उत्तर दिया, यदि मैं चाहता हूं कि यह मेरे आने तक रह जाए तो इससे तुम्हें क्या, तुम मेरा अनुसरण करो। इन शब्दों के कारण भाइयों में यह अफवाह फैल गई कि यह शिष्य नहीं मरेगा। परंतु ईसा ने यह नहीं कहा कि यह नहीं मरेगा, बल्कि यह कि यदि मैं चाहता हूं कि यह मेरे आने तक रह जाए तो इससे तुम्हें क्या। यह वही शिष्य है जो इन बातों का साक्ष्य देता है और जिसने ये लिखा है। हम जानते हैं कि उसका साक्ष्य सत्य है। ईसा ने और भी बहुत से कार्य किए। यदि एक एक कर उनका वर्णन किया जाता तो मैं समझता हूं कि जो पुस्तकें लिखी जाती वे संसार भर में भी कभी नहीं समाती। प्रिय भाइयों बहनों, आज का जो पाठ है वो योहन के सुसमाचार के अंतिम अध्याय के अंतिम वाक्य हैं। और इस सुसमाचार को जब हम पढ़ते हैं, मुझे अचानक थ्री इडियट मूवी के वो सीन याद आ जाता है जब रणछोड़ दास चाचड़ के मित्र रिजल्ट देखने जाते हैं और रिजल्ट में खुद तो वो पास हैं पर उनके नाम बिल्कुल नीचे लिखे हुए हैं। और इसके बाद दोनों सिर पकड़ के बैठ जाते हैं, इसलिए नहीं कि वो बड़ी मुश्किल से पास हुए हैं, पर इसलिए कि उनका मित्र आमिर खान रणछोड़ दास चाचड़ वह कॉलेज में टॉप किया है। और फिर एक डायलॉग पीछे से आता है, कहता है कि उस दिन हमने ह्यूमन साइकोलॉजी को सीखा कि दोस्त अगर फेल हो जाए तो दुख लगता है, लेकिन दोस्त अगर फर्स्ट आ जाए तो और भी दुख लगता है। कुछ ऐसी ही बात हम आज के सुसमाचार में पाते हैं कि पेत्रुस ने योहन को, और योहन कौन है? वचन खुद कहता है कि योहन वह शिष्य है जिसे यीशु सबसे ज्यादा प्यार करते थे। योहन के लिए पेत्रुस पूछता है, प्रभु और इसका क्या होगा?
और यीशु भी जैसे थोड़ा आनंद लेते हुए उससे कहते हैं कि अरे, मेरे दोबारा आने तक अगर ये जीवित रह जाए तो इसे तुमको क्या, तुम मेरा अनुसरण करो। और फिर आगे वचन कहता है कि लोगों में, शिष्यों में अफवाह फैल गई कि ये व्यक्ति कभी नहीं मरेगा। देखो ना, दूसरे के लिए अगर अच्छा हो रहा है तो हमारे मन में थोड़ी सी जलन आ जाती है। एक मानवीय स्वभाव है। पर यीशु इसका एक उपचार हमारे लिए हमको देते हैं। यीशु कहते हैं, तुम्हें इससे क्या करना है कि इसका क्या होगा, तुम मेरा अनुसरण करो। जी हाँ प्रिय भाइयों बहनों, जब हम देखते हैं अपने इर्द गिर्द चारों ओर, तो हो सकता है आप पाएंगे कि ईश्वर ने, यीशु ने कुछ लोगों पर बहुत अधिक कृपा दी है। उनके घर में खुशियां हैं, आनंद है, वैभव है, समृद्धि है। शायद हमारे घर में उतना आनंद, उतना वैभव, उतनी समृद्धि नहीं होगी। तो हमें क्या करना है? क्या हम उनको देखते हुए ईश्वर ने उनको ज्यादा दिया, मुझको कम दिया, यह सोचकर उदास बैठे रहे, जलन की भावना लेकर चले? बिल्कुल नहीं। यीशु हमसे कहते हैं कि तुम्हें इससे क्या कि दूसरे के जीवन में क्या हो रहा है, तुम मेरा अनुसरण करो, तुम मेरे मार्ग पर चलो, जो रास्ता मैंने तुम्हें दिखाया तुम उस रास्ते पे चलो, मैं तुम्हारा उद्धार करूंगा, तुम्हारा उद्धार हो जाएगा यदि तुम मेरा अनुसरण करोगे। आज हमको भी प्रिय भाई बहनों अपने जीवन से वो जलन की भावना, वो ईर्ष्या की भावना हटानी है और सिर्फ अपना पूरा ध्यान ईमानदारी के साथ यीशु का अनुसरण करने में लगाना है। आज के वचन का अंतिम लाइन, इस वाक्य पर भी मैं आपके सामने मनन चिंतन करना चाहता हूं। वचन कहता है, यहां पर यूहन्ना कह रहे हैं कि यदि ईसा ने जो कुछ भी कार्य किए सब कार्यों का वर्णन किया जाता, लिखा जाता, तो यह पूरे संसार भर में भी ये किताब कभी समा नहीं पाती। बिल्कुल सही कहा, ईसा ने बहुत से कार्य किए हैं, लेकिन क्या ईसा के कार्य उनके इस धरती पर रहने तक ही थे? बिल्कुल नहीं। ईसा के कार्य आज भी जारी है। और अच्छा ही है कि सुसमाचार रचयिताओं ने उस समय पूरे कार्य का वर्णन नहीं किया। क्यों जानते हो? क्योंकि हमें अपने जीवन की एक किताब लिखनी है। हमें अपने जीवन में प्रभु के द्वारा किए हुए महान कार्यों की एक किताब लिखनी है। कई बार प्रिय भाइयों और बहनों, ईश्वर हमारे लिए बहुत कुछ करते हैं, इतना कुछ करते हैं, लेकिन हमें जैसे कुछ याद ही नहीं रहता है, जैसे हम उसके प्रति कभी कृतज्ञ ही नहीं रहते हैं, धन्यवाद का कोई भाव ही नहीं है।
लेकिन आज संत योहन हमको सिखा रहे हैं कि मुझे मेरी किताब लिखना है, मुझे मेरे जीवन में प्रभु के प्रति कृतज्ञ बनना है और बताना है कि प्रभु ने मेरे लिए कितने महान कार्य किए हैं। आज यह चुनौती आपके और मेरे सामने है। क्या हम इस चुनौती को लेने के लिए तैयार हैं? क्या हम एक दूसरे को प्रभु ने मेरे जीवन में जो कार्य किया उसे बताने के लिए तैयार हैं, तत्पर हैं? अगर हम ऐसा करते हैं तो योहन के समान हम भी प्रभु के संदेश वाहक बन जाएँगे। आइए इसी कृपा के लिए हम प्रार्थना करें। आमीन।